नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर प्रसोन महारास्ट में बीजेपी वाली महायोतिगत बंधन ने दो त्यहाई बहुमत का आकड़ा पार कर लिया है बड़ी खबर यह भी है कि असली शिव सेना के तौर पर महारास्ट की जनता ने शिंदे वाली शिव सेना पर और असली एंसीपी के तौर पर अजीद पवार पर मोहर लगा दिया है वहीं जारखंड में जे-म-म के नेत्रित वाली हेमन सुरेन सरकार दूसरी बार सत्ता पर काविज होती दिख रही है जारकंड में इंडिया गड़बंधन की सरकार अपनी दूसरी पारी हेमन सुरेन के नेत्रित में करेगी बात करे उप्चनाओ की तो यूपी उप्चनाओ की बात करे तो उसमें से नौ में से साथ सीटे इंडिये गड़बंधन की जोली में गई है जबकि समाजवादी पार्टी के खाते में महर्ज 2 सीटे आई इससे समाजवादी पार्टी को 2 सीटों का नुखसान होता दिखा राज़ास्थान उप्चनाव की बात करें तो 7 सीटों में से 5 ने पांच में बीजेपी ने एक कॉंग्रेस ने और एक अन्य के खाते में जाती दिखी बंगाल उप्चुनाव में 6 में से 6 सीटे टीमची के खाते में गई यानी ममता दीदी का वर्चा सुबरकरार है पंजाग की बात करें तो चार सीट में से 3 सीट आमादमी पार्टी को एक कॉंग्रेस को मिलती दिखी बिहार में चार में से 3 Cityए अंडिये को एक अन्य को मिल दी वहीं इन चुनाव में महाराष्ट में बड़ा संदेश दिया है महाराष्ट ने संदेश दिया है कि कौन असली है कौन नकली एबात आकडों के जरिये भी समझी जा सकती है बीजेपी 179 सीटों पे चुनाव लड़ी जिसमें से 139 सीटों पे उसका दावा बन रहा है और वह जीत रही है आगे बनाए हुई है कौनग्रेश की बात करें तो वह अभी मौझूदा समय में 15 से बीच के उस गड़ित में जूल रही है जहां उसकी पांज सीटे कम या ज़्यादा हो सकती है लेकिन अभी आख़ा मौझूदा समय में 20 से घड़ के 15 हो गया है शिवसेना की बात करें तो सिंदे गुट वाली शिवसेना ने बहतरीन प्रदर्शन करते हुए 55 से 57 सीटे जीत ती हुई दिख रही है हाला कि वह 81 सीटों पे लड़ी थी शिवसेना उधाव की बात करें तो वह महज 20 सीटे जीत पा रही है जबकि वह 95 सीटों पे लड़ी थी हम इसी दो सिंदे गुट ने 81 सीटों पे लड़के 55 पर विजय दर्ज की है जबकि उधाव ठाकरे वाली से उसेना महज 20 सीटे ही जीत सकी जबकी 95 सीटों पे वह चुनाव लड़ रही थी तो यहन सीपी के अजीद गुट की बात करें तो यहन सीपी ने करीब करीब 41 से 44 सीटे जीती है और एंसीपी अजीत गुट ने 69 सीटों पर चुनाव लड़ा था जबकि सरद्पवार वाली एंसीपी 86 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और उसको महज 10 से 12 सीटे मिलती दिख रही है यह आकड़े बता रहे हैं कि किस तरीके से महाराष्ट की जनता ने असली सीटों का चुनाव कर लिया है कैसे असली एंसीपी का चुनाव कर लिया है यह आकड़े लोग सभा चुनाव से अलग दिख रहे हैं विधान सभा चुनाव में साफ कर दिया है कि महाराष्ट की जनता की पहली पसंद स्युसेना की तोर पे सिंदे गुटवाली स्युसेना है जो असल में बाल ठाकरी का प्रतिनी जित्त करती है उनके हिंद्त को लेके आगे बढ़ने की कोसिस करती है और उदारवादी चेहरे स्युसेना की पूरी तरीके स्याजीत पवार ही है अब आने वाला समय सरत्पवार के लिए कितना खटिन होगा आप इस तरीके से समस्क्ते हैं कि अब दोहजार उन्तिश तक ना लोग सभाचुनाओं होना है ना विधान सभाचुनाओं ऐसे में सरत्पवार की राजनी थी उस सरत्पवार की राजनी जो चाड़क के माना जाता है महाराष्ट का अब उनकी राजनीती खत्म होने के कागार पे पहुंच चुकी है यह भरोसा केवल महायूती को ऐसे ही नहीं मिला है आपको बता दे कि तकरीवन 26% से ज्यादा फिर्जदी ओटों से बीजेपी का ओट परसेंटेज बढ़ा है कांग्रेस 11 फिजदी से ज्यादा ओट लेके आगे वड़ी है तो सिवसेना सिंदे गुट 12.5 फिजदी से ज्यादा ओट फिजदी हासिल की है जबकि सिवसेना उधर ठाकरे वाला दस दसमलाओ पांच का अकला पार कर रहा है यंसीपी की बात करें तो यंसीपी अजित गुट ने दस दसमलाओ दस फिजदी ओटो के साथ अपनी भागेदारी सुनिशित की है तो यंसीपी की सरद पवार वाली यंसीपी 11.5 फिजदी के ओट से अपनी भागेदारी तैंक है इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद ह हैं मुहम्मद अमीन राजनीतिक विसलेसक के तौर पर हरी मौन कौसिक भी हैं हमारे चुनाविज पहला सवाल मुहम्मद अमीन साथ से अमीन साथ आपने देखा कि किस तरीके से सरद पवार वाली यंसीपी का ओट परसेंटेज जादा है 11 फिजदी के तकरीवन और अजीद सरद पवार वाली यंसीपी का जो ओट फिजदी है हुआ दस दसमलाव एक जीरो है हाला कि सरद पवार ने ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ा था लेकिन क्या ओड परसेंटेज देखने के बाद लगता है कि अभी भी सरद पवार की लोगता बनी हुए है लेकिन पुराने चत्रफ हैं और वहां के पुराने मराथा लीडर है आप देखिए अगर इपिहास में तो आज की देट में ना चौहान साब रहे ना कोई रहा उसमें सिर्फ एग यही पुराने लीडर है जो वहां पर बचे हैं तो लोगों ने इनको संपैथी के नाते इनको होट दिया है तो थोड़ा इनका परसंटेज जादा है लेकिन सीटे नहीं ला पाए उनको सीटों में नहीं कनवर्ट कर पाए जो की अजीड पवार में सीटों में बड़ा कपनी बना ली तो यह देखने को है कि लोग जो चाहते हैं वो एक नए यूग की भी शुरुआत करना च बताओं कि महायूती का जो उधार वादी चहरा था वो अजीड पवार थे हाला कि अजीड पवार जिन केंडिडेट को लेकर आगे बढ़ें उनमें से कुछ चर्चित नाम मैं आपको बताता हूं जिसान सिदिकी जो अजीड पवार की एंसीपी पार्टी से बांद्रा इस् उसेना के वरूर दिसाई से हार का सामना करना पड़ा बीजेपी जिसान सिदिकी के उमिद्वारी को लेकर कश्मकस में थी लेकिन अजीड पवार ने साप कर दिया था कि मैं इनको टिकट दूंगा तीसरे नंबर पर रहे नवाब मलिक जिनका लिंक जोड़ा जाता था की खटास थी मन में इन दोनों के हारने के बाद मुझे लगता है कि यंसीपी से दूर हो गई होगी है जीड पवार से दूर हो गई और होगी और अजीड पवार के भी सर से बलाकटी मुहमाद अबीन साब इसने गोई दो रहे नहीं है जो आप बता रहे हैं बिसकी सत्यता है वो और सत्यता ही सामने आई है कि लोग जो है क्रिमिल्स को नहीं चुनकि वापना चाहते हैं बहल के देखा जाए तो समाजवादी का भी जो चेहरा है वो थोड़ा पब्लिक में जादा कंट्रवर्शन नहीं है वो हमेशा पब्लिक के हितों की ध्यान रखता है तो मुस्लिम से भी देखा कि जो इसी एरिया था वो डॉमिलेटर्ट था मुस्लिम एरिया तो वहां भी नवाब मरी को ना देके यह अब इनको दिया है अबू को तो अबू को जीतने का कारण यही है कि वो शुरू अबू कर पाए इस बात को और वो फेल हो गए तो लोगों ने सुचा कि टेंटर्ट चेहरे को के हम वोड़ देंगे हम उसको जो इनके मुस्लिम से भी सोचा कि हम अच्छे चेहरे को जिता के बेज़ें जिससे की कुछ बात हो सके मनना ही तो कंट्रवर्शल थे ही जेल भी की बागडोर समालेंगे हां जिए डिए डिए टेया चालीस सीटे मतलब चार गुने से ज्यादा जीत रहे हैं अजीत पवार हां तो जंता ने भी मौहर लगा दी है लेकिन बात उधाउट ठाकरे की करे तब तो आपके सामने भी दिक्कत होगी उधाउट ठाकरे की राजनीती खत्म बानी जाए या अभी कुछ बाग बाकी है लेकिन डाकर महमत अमीन साहब जिन आराजनी तक को कह रहे हैं कटर हिंदुत के घोड़ों पे सवार होके जिसकी सवारी करती थी सुषे ना उसको तो उससे तो उतर चुके थे ऐसी इस्तिती परिस्तित में जब उधाव ठाकरी कटर हिंदुत को छोड़ चुके थे तो लग रहा है कि मानो सभी जितनी भी पार्टियां थी कॉंग्रेस के उड़ बैंक पे सवारी कर रही थी हाँ इसमें कोई दोर आए नहीं देखा जाए तो वह लोग हिंदुत का चेहरा ओड़े हुए थे लेकिन ओपन हो गए लेकिन शिंदे गुट ने जो है वो अपनी चाहब बना के रखी इस लिए इनकी प्रभुत्ता बनी रही थोड़ा सीथे अची आई एंसीपी से तो कार अब प्राय हमारे साथ मौझूद हैं हरी महान कौसिक जी हरी महान कौसिक जी आपका स्वागत है दूसरा एकि औधाव ठाकरे की राजनी थी अब क्या होगी क्या वो कांग्रेस के यह बैंक पर अपनी राजनी ती जारी रखेंगे या कट्टर हिंदुत वाले सारे योट ब तरीके से यूटर्न की फॉर्म में गए हैं वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मुस्लिम वोट बैंक जो है उसके कंदे पर ज़्यादा सवार हैं अगर उसमें से आज NCP और पॉंग्रेस इन्हें कहते के उद्धर जी अब हमें आपकी आवशक्ता नहीं है तो ये जो 20 आक इसे लगता है कि जो रिजल्ट आया ना सभी बहुत खतरनाक है इनके लिए महाविकास अगारी के लिए क्योंकि कॉंग्रेस जो 12 लोग सवा की चीटे लेके आई हुई है अब वो सिर्फ 15 पर सिमट गई है यानि असलियत में छे में से पाच्वे नंबर पर तो पाच्वे जिन तहां उत्रेगी वो फ्रस्ट्रेशन उत्रेगी शिवसेना के उपर उद्दव भाव थाकरे के उपर कि हमने तुम से कॉंप्रमाइज किया ही क्यों अगर हम नहीं करते तो पॉसिवली हमारे पास जो 20 सीटे हैं इन में से कम से कम 10 से 15 सीटे हैं मेरे पास होती है तो इस पूरे रिजल्ट के अंदर अगर हम देखते हैं तो सर उद्व भाव थाकरे का करियर मुझे चौपट होता हुआ नजर आ रहा है मेरे अपने अपना अकलन कह रहा है और उद्व भाव थाकरे क्योंकि अपना वोट बैंक वो हिंदू तुमादी और वो और वो कॉमिनेशन हिंदू प्लस मराथा बीजेपी का हिंदू कूट बैंक और मराथा फेस उनके पिताजी का यह दोनों के दोमें इनके हाथ से जाते रहे क्योंकि बीजेपी साथ वाहर निकल गई और शिंसेदा जो शिंदे ग्रूप है उसकने मराथा चेहरे को आगे बढ़ता है सबसे ज्य के आये हैं और आप अन्दाजा लगा कर देखिए सर 45 टोटल मिलाकर भी तीसरे नंबर पर नहीं है और NCP से बस चार सीटे जादा है तो सब यह असलियत में अब महाविकास अगारी जो है इसको पैठ के इंट्रोस्पेक्शन जब यह लोग करेंगे तो सच में अब इनने ज कालिद और मुस्लिम वोट बेंक की ना ओपर सवार होके आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे सर कहीं ना कहीं का यह वाला जो मामला है यह जितना वैक फायर करके गया है और जो नौवानी ने जो सत्रा के लिस्ट दी थी और बीजे पी ने उसे बुनाया और बीजे पी यह नारे के उपर सिट बैठा सर मुझे लगता है कि महाविकास अगाडी या रियू कहें इंडी अलायंस इस बात से मैं भी इतफाक रखता हूं हरी मोहन कौसिक जी की कांग्रेस अब आत्म मंतन जरूर करेगी की उधाव ठाकरे को साथ लाना क्या सही कदम था या गलत चूंकि उसके प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले चुनाव हार चुके हैं बाला सहब थोरट जो सांगनेर्ट सीट से लगातार आठ बार विधायक रहे वह अभी चुनाव हार गए कदावर निताओं की बाल लग गई हारने के हारने पे ऐसी इस्तित परिस्तित में आपको क्या ल अधिशिक ने कर पाए और इसमें सबसे जादा फाइदा हुआ उद्धर ठाकरे को जिसने कोंक मुंबई से लेकर पॉंकर बैल्ट के उकर फोकस किया और वो जो मुस्लिम बोट आप उद्धर ठाकरे बोल रहा हैं शिंदे गुट को फाइदा हुआ पे कह रहे हैं बेर रही उद्धर ठाकरे की जो 20 सीटे मैं आगर उसकी बात कर रहा हूं तो अधियत में उद्धर ठाकरे की शीडे सा अगर हम देखते हैं तो वो आपर अध्रेश две 2 अनलाइज करेंगे तो मैं पता लगएगा lower लेकिन श्रिंदे गुट्की सुसेना को वि दो बड़े जटके लगे हैं पहला मिलिन देवरा जो आदित ठाकरें से चुनाव हार चुके हैं दूसरा साइना रियकों कॉंगरिस के अमीन पटेल से भी हार चुकी है ऐसे अस्तित में आपको क्या लगता है की जिस तरीव का कध था मिलिन देवरा का और जिस तरीके से वह राजनीत कर रहे थे यह सुसीना के लिए जटकी की बात है तो जैन्मनली एक मुस्लिम वोट पैंग था जो कॉंग्रिस को मिलता था आप प्राब्लम यह आई है कि अस्मियत में देवरा को वह हिंदू और जिस सीट से वह लगए है और वोट से लेकर छोटे बड़े लावल के जितने भी नेता होते हैं तो वह अपने वोट डारेक्ट अगर किसी बड़े नेता से अप्रोच बन रही है तो उसको डे देते हैं असलियत में जो अजित्य ठाकरे है उसके साथ यही पार्ट हुआ है कि उसका अपना जो वोट अपनी सीट पर था वो कंसॉलिजेट था वहीं अगर हम देखते हैं सेना को अगर उनके प्रॉपर वोट नहीं मिलते हैं तो उसका और याशिव सेना की कुछ महाविकास अगायरी से कट्मेट होती है तो मिलिन देवडा को पॉजिटिव पार्ट या पॉजिटिव रिस्पॉंस मिल सकता है अभी तुपर सर्वोड़ा का मिश्किल लग रही है मुहम्मद अमीन सहाब अगर जो नतीजे सामने आये हैं उससे साफ है कि जो कट्र हिंदुत वाली हवा बहती थी जिसके उपर जिस घोड़े के उपर उधर ठाकरे सवार थे अब वह घोड़ा जा चुका है उसकी सवारी सिंधे गुट कर रहा है और उनका सौमे और नम्र ब बढ़ा रहा है जबकि उधर ठाकरी अपने को रोटर से छिटक चुके हैं और साइद अब उनको विकास अगाड़ी से भी किनारे किया जा सकता है आपको इसकी उमीदे दिखती हैं अब यहाँ बात करें थे मिलिन देवरा की इनके फादर हुआ करते थे मोड़ी देवरा सानस्की में वहां के पांप्रे के महरास्की अद्दक्ष भी रहे और सेंटर में मिनिस्टर भी रहे और यह मिलिन देवरा दी यहाँ पे सेंटर में मिनिस्टर रहे कांगरेस ने उनक जो मुसलिन वोट थे उद्धा के पाथ शुट हो गए और जाके उद्धाव ठाकरे के ग्रुप में चले गए और जो उनका वोट था जिसे आपने भी काया इस बातो वोट शुट रहा नग्या वोट वोन कमिला यूंद्धाव पुलाई जिए जहां तक सवाल है उद्धाव कि अब सवारी शूट चुकी है मैंने पहले भी कहा था कि देखिए इनका जो सिंबल गया और इनकी जो जो साख गई इनो एक एलेक्शन कमिशन से भी आ रहे और यह जिदान सभा में भी आ रहे और मुझे लगता जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक टाने वाला आए उसमें भी कोई दोरा नहीं अब यह जीरे पंपे का पौधा कितना बनता है क्या होता ही लेका जाएगा तो पूरा परिप्रक को नहीं है उसे उन्होंने कैवेट मिस्टा बनाया तो उसको फायदा मिराए फिलाल में और यह थोड़ा ताइम लगेगा इसमें लेकिन जहां तक शिंदे का जो है सामने वो थोड़ा पॉजिटिव है ऐसा नहीं कि शिंदे को भी मुस्लिम वोट मिलते हैं तो काड होने के बहुत भी इनके पास सापोर्टर्स जो है मुस्लिम से भी है ऐसा नहीं है लेकिन अब आभी देखिए कि यह जितने भी जल्द थे इसब कांग्रेस की ओट पे पले बढ़े और बढ़े हुए अब अगर यह सारे दल कंजोर हो रहे हैं तो क्या कांग्रेस का बड़ा फाइदा दिखता है इसमें आपको की नहीं कि फड़ा कांग्रेस में बड़त बनाई है लोग अब बनाई है अगला एलेक्शन आएगा तो जो कांग्रेस के वोट में एक जगे करते होंगे लेकिन जो इस तरह की पचास पार्टियां बन गए थी उन पार्टियों का अस्टे तो खतम हो गया है तो आप शीर सेना लोग प्रोग्रेस की तरह देखना चाहते हैं अजीत कवार भी एक नए यूथ लीडर है प्रोग्रसीव है अब देखा जाए तो इनकंपरिजन तू शरत पवार तो आजीत पवार काफी जंग है इसी तरह देखा जाए तो शिंदे भी उनसे बेटर है और चीफ मिनिस्टर सब्सक्राइब है और लोगों ने भी देखा इस बात को इसलिए लिए लोगों को सपोर्ट मिला तो मैं समझता हूं कि शिंदे गुड़ भी अब रियल शी से ना कहलाएगा और उसकी पॉजिटिविटी बढ़ेगी देखा जाएगा उसी तरह अजीत पवार का भी एंसीप पवार होंगे क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा तर मुझे ऐसा लगता है कि बीजेपी अब अपना सीम बनाएगी तो जादा बेहता रहेगा अब फड़नवीज ही होंगे मैं इस पर तो कहता हूं हलाकि सबसे बड़ा तो बीजेपी में वही है लेकिन क्या होता है सेंट्र लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिस कमफर्टेबल सिच्वेशन में बीजेपी अपने आपको देखना चाहती थी अप्राक्सिमेट वन ट्वेंटी सीच के आसपास उससे एक बैटर रिस्पॉंस मिलने की वजह से अब बीजेपी को कहीं कोई प्रावलम अभी फिलहाल अग लेकिन मुझे यह समाह में समझना होगा कि महराष्टर की राजनीती के दो फैक्तर समय देखने हैं पहला तर्माराष्टर की राजनीती में अगर इतिहास के पन्ने पलटकर देखते हैं तो मराठा पॉलिटिक्स अपनी डॉनियेट करती है तो बीजेपी को ना चाहते भी हमेशा एक मराठाच्ई चेहरा चाहिए वह शिंदे के हैं पहले वहाला साहिश था करें थे हिंदू हिंडू के नाम वोट करने वाला एक section है लेकिन मराठा तर गला करने वाला भीinks एक avez को बहुत ह् network नाराज नहीं कर सकते हैं अगर सिंदे की बारी आई तो अजीद पवार भी अपना दावाद ठोकेंगे मुक्मंतिरी पद पर और अजीद पवार की जिन लोगों को राजनीती मालूम है वह जानते हैं कि सरत पवार अगर कहीं यूटन लेते हैं तो अजीद पवार भी उसी यूटन के एक हिस्सा होते थे तो क्या अगर अजीद पवार मुख्यमंत्री नहीं बनते हैं तो डॉक्टर मुहमद अमी साहब कितना बड़ा संकट पैदा कर सकते हैं देखिए अभी तो नतीजे आने है फाइनली नतीजे जब आ जाएंगे उसकी बार पता चलेगा लेकिन जहां तक सवाल है नतीजे आ तुकेल कमोवेस यही नतीजे है बीजेपी कमफर्टेबल रहेगी जो इस्थिती थी वही रहेगी अगर बनना है तो शिंदे को ही बनाएंगे अजीद प्रवार को नहीं बनाएंगे और डिप्टी चीफ मिनिस्टर ही रखेंगे उनको कहेंगे जो अच्छी से इस बात को लेके यह आप लोग कमफर्टेबल रहे हम इसी तरह रखेंगे और देख लीजेगा मेरा फोरकास्त है यही रिजल्ट होगा शिंदे चीफ मिनिस्टर वो डिप्टी शीफ मिनिस्टर अगर फढ़नमीर संपर की राजीती में नहीं आते हैं तो उनको वहां पर र लग जाये पर नवीज कि जिए वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बने उनको सेंटर में लाग लेकिन इतना तो तह हैं डॉक्टर मौहमद अमीन साहब की अब उधाव ठाकरे वाली सूच्छ से ना अपने अंतिम पाइदान पे खड़ी हो चुकी है और सरत्पवार वाली एंस पी उसके ताबूत में अंतिम की लग चुकी है आने वाला समय जरूर बताएगा कि अगर आप अपने कोर राजनीत को छोड़ते हैं तो यह मान के चलिए कि आपकी राजनीत का ज्यादा उम्र नहीं है इस चर्चा में आप दोनों खास मेमान बने रहे हैं आप दोनों का बह आप अप दूढगा कि वैगे आपके दूजओ को।